कहानी की शुरुआत में हमें एक लग्जरी गाड़ी दिखाई जाती है जो कि एक मॉल के पार्किंग में खड़ी हुई है। कुछ लड़के इस मॉल के पार्किंग में खड़ी हुई गाड़ियों के टायर चुरा रहे होते हैं। इनके ग्रुप में चार लड़के होते हैं, तीन लड़के टायर खोल रहे होते हैं और एक लड़का इन्हें सिग्नल दे रहा होता है। तभी गार्ड आता है और सिग्नल देने वाले लड़के को पकड़ लेता है। अब बाकी तीनों लड़के सिक्योरिटी गार्ड के हाथ से उस लड़के को भी छुड़ाकर मॉल के ऊपर भाग जाते हैं। इस फिल्म का मेन किरदार है अली जमानी, जो कि मेट्रो में एक क्यूट सी लड़की जहरा को देख रहा होता है। जहरा मेट्रो में पेन बेचती है ताकि वो अपनी पढ़ाई पूरी कर सके। जहरा उसी लड़के की बहन है जिसे शुरुआत में सिक्योरिटी गार्ड ने पकड़ लिया था। उस लड़के का नाम अद्दू होता है। अब अली जहरा से कहता है तुम्हारे पीछे कौन है। जब वो पीछे देखने लगती है तभी वो उसे एक प्यारा सा गिफ्ट दे देता है। ये गिफ्ट देने के बाद वो यहाँ से चला जाता है। अब अली मेंटल हॉस्पिटल में अपनी माँ से मिलने पहुँचता है, लेकिन मिलने का टाइम खत्म हो चुका था, इसीलिए नर्स ने उसे बाहर जाने के लिए बोला। अब अली जमानी छुपते छुपाते अपनी माँ के पास पहुँच जाता है। यहाँ पर उसकी माँ सोई हुई होती है, इसीलिए वो उनके हाथों को चूमकर वहाँ से चला जाता है। अली और उसके दोस्त एक टायर फैक्ट्री में काम करते हैं और इसी फैक्ट्री के लिए वो लोग टायर चुराते हैं। नेमत अली को पिछली चोरी की पेमेंट देता है। तभी वहाँ पर अद्दू आ जाता है। अद्दू उससे बोलता है कि रहीम उसे ढूंढ रहा है। ये सुनते ही अली ऊपर की तरफ भागने लगता है। अब वो पिंजरे से एक कबूतर निकाल लेता है और उसके साथ वहाँ से भागने लगता है। अब रहीम उसे देख लेता है, इसीलिए वो मोटरसाइकिल से उसका पीछा करने लगता है। अब वो उसे पकड़ लेता है और उसे अपनी बाइक पर बैठने के लिए कहता है। इसके बाद वो उसे हासिम के पास ले जाता है, जो कि यहाँ का बदमाश होता है। अली बहुत डरा हुआ था क्योंकि उसने हाशिम के यहाँ से कबूतर चुराया था और अब उसे डर था कि हाशिम कबूतर चुराने की वजह से उसकी धुलाई न कर दे। लेकिन हाशिम का ऐसा कोई इरादा नहीं था। उसने अली को यहाँ किसी काम के लिए बुलवाया था, एक ऐसा काम जो सिर्फ अली ही कर सकता था। अब वो अली को बताता है तुम्हें पास वाले school में admission लेना है, अगर वहाँ के बेसमेंट की खुदाई की जाए तो उसका रास्ता खजाने तक जाता है, जो कि तुम्हें लेकर आना है। अब अली इस काम के लिए तैयार हो जाता है। अब वो अपने दोस्तों नेमत, अब्दू और रिजा के साथ खजाने की फ़ोटोज़ को इंटरनेट पर देखता है, जिसे देखकर ये सब बहुत एक्साइटेड हो जाते हैं। ये बोलते हैं अमीर बनने का यही मौका है। अब ये सब Sun School पहुंच जाते हैं। Sun School उन्हीं बच्चों को पढ़ाता है जो कि बहुत गरीब हैं, जिनके माँ बाप उन्हें पढ़ाने के लिए कैपेबल नहीं हैं या फिर जिनके माँ बाप हैं ही नहीं। अब चूंकि ये सब ऑलरेडी ये सारी क्राइटेरिया पूरी करते थे, इसीलिए इनका admission हो जाना चाहिए। लेकिन ये सब दीवार कूद कर अंदर आए थे, इसीलिए वहाँ का प्रिंसिपल इन्हें बाहर निकालने लगता है।
अब अली उससे बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट करता है, लेकिन फिर भी प्रिंसिपल उसकी बात नहीं मानता और चौकीदार से कहकर उसे बाहर निकलवा देता है। अब एक मिस्टर रफ़ी नाम के आदमी को दिखाया जाता है जो कि नोटिस करता है कि बच्चे अक्सर दीवार कूदकर school से बाहर जाते हैं, लेकिन ये सब अंदर क्यों आ रहे हैं। इसीलिए अब वो इन सबको बुलवाता है और इनका एक छोटा सा टेस्ट लेता है। अब इसी बीच में अली बेसमेंट पहुंच जाता है और वो एक ताले की फ़ोटो क्लिक कर लेता है। इसके बाद वो हाशमी को उस ताले की फ़ोटो दिखाता है। तब वो उसे एक एसिड इंजेक्शन देता है जिसकी मदद से वो ताला बिना आवाज़ के खुल जाएगा। अब अगले दिन अली इंजेक्शन की मदद से ताले में एसिड डाल देता है और क्लास चला जाता है। चूँकि वो क्लास लेट पहुंचा था, इसीलिए क्लास टीचर उसे आगे बुलाकर कुछ क्वेश्चन पूछता है जिनका वो सही से जवाब नहीं दे पाता। इसीलिए क्लास के सारे स्टूडेंट उसका मजाक बना देते हैं। इन्हीं बच्चों में से एक बच्चा अली की मां के बारे में उल्टी सीधी बातें कर देता है, जिससे अली को बहुत गुस्सा आता है। इसीलिए वो अकेले में उसका सर फोड़ देता है। अब मिस्टर रफ़ी को अली के पास से एक चाकू मिलता है, इसीलिए वो उससे पूछता है तुमने तीन लड़कों का अकेले सामना कैसे किया। तब वो बताता है दो लड़कों को मैंने मेरे सर से मारा और एक को चाकू से डरा दिया। इसके बाद रफ़ी उसे खड़ा होने के लिए बोलता है। अब अली बहुत घबराया हुआ खड़ा होता है, लेकिन मिस्टर रफ़ी उससे पूछते हैं तुमने अपने सर से दूसरे बंदे का सर कैसे फोड़ दिया। इसके बाद अली मिस्टर रफ़ी को टेक्निक सिखाता है। वो बोलता है ऐसा करने के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रैक्टिस चाहिए। अब इन दोनों के बीच में ये डिस्कशन चल ही रहा होता है, तभी वहाँ पर प्रिंसिपल आता है, अली और उसके दोस्तों को school से बाहर निकाल देता है। लेकिन अली और उसके दोस्त फिर भी नहीं जाते, उल्टे वो school के स्टाफ की मदद करने लगते हैं, जो देखकर मिस्टर रफ़ी को लगता है कि इन्हें एक मौका और देना चाहिए, क्योंकि ये लोग school में रहने के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हैं और मिस्टर रफ़ी को अपने school में ऐसे ही बच्चे चाहिए थे। लेकिन उसे नहीं पता था बच्चों का ये डेडिकेशन पढ़ाई के लिए नहीं बल्कि खजाने के लिए है। अब अली ताला तोड़कर बेसमेंट में आ जाता है। शाम के वक्त अली को मेट्रो में जहरा दिखती है जो कि उसे इग्नोर कर रही थी, लेकिन अली हार नहीं मानता। वो जहरा से रुकने के लिए बोलता है। अब जहरा रुकती है और अली को डांट लगाने लगती है। वो बोलती है तुमने खजाने की झूठी कहानी में मुझे और मेरे भाई को फंसा दिया है। अगर इन लोगों को पता चला हम लोग ईरानी नहीं अफगानी हैं तो हमें रिफ्यूजी कैंप में डाल दिया जाएगा और school में हम लोगों को खतरा भी है। इसके बाद अली अपनी माँ से मिलने पहुँचता है। वो अपनी माँ को यहाँ से ले जाना चाहता था, लेकिन चूंकि अली बहुत छोटा था और उसका कोई गार्जियन नहीं था, इसीलिए उन्हें यहाँ से नहीं भेजा जा सकता था।
अब दूसरी नर्स उसे बताती है कि उसकी माँ की तबीयत अभी ठीक नहीं है, इसीलिए उन्हें यहाँ से ले जाना ठीक नहीं रहेगा। इसके बाद वो वापस काम पर पहुँच जाता है और यहाँ वो सारा गुस्सा अब्दू पर निकालने लगता है क्योंकि उसने जहरा को खजाने वाली बात बता दी थी। अब नेमत का बाप यहाँ एक आदमी को लेकर आता है। अब वो मेहमत को उसके साथ काम करने के लिए बोलता है क्योंकि उसका बाप नशेड़ी था और उसने उस आदमी से कर्जा ले रखा था, इसीलिए वो अपने बेटे से उसके यहाँ काम कराकर अपना कर्जा माफ़ कराना चाहता था। लेकिन मेहमद उसके यहाँ काम करने से मना कर देता है क्योंकि वो यहाँ टायर फैक्ट्री में ऑलरेडी काम कर रहा था।
अब अगले दिन से ये लोग बेसमेंट में अपना काम स्टार्ट कर देते हैं। तभी उन्हें वहाँ पर किसी के आने की आहट मिलती है, लेकिन वो तो सिर्फ चौकीदार की बेटी थी। अब अगले सीन में क्लास में अब्दू को दिखाया जाता है जो कि टीचर के सारे सवालों के सही जवाब दे दिए थे, इसीलिए टीचर उसके लिए सभी बच्चों से क्लैपिंग कराता है। इसी बीच अली की नज़र जहरा पर पड़ती है जो कि बाहर मिस्टर रफ़ी के साथ खड़ी हुई होती है।
अब अली को लगता है कहीं जहरा उसका भांडा ना फोड़ दे। तभी क्लास में चौकीदार आता है और वो अब्दू को बैग के साथ बाहर बुलाता है। अब अली श्योर हो जाता है कि उसका भांडा फूट चुका है, इसीलिए वो अब्दू की बैग से औजार निकालकर अपनी बैग में रख लेता है और उससे बोलता है किसी को कुछ मत बताना। लेकिन जहरा यहाँ पर कॉपी लेने आई थी जो कि अब्दू गलती से ले आया था, जिस बात के लिए वो अब्दू को काफ़ी डांटती है और यहाँ से चली जाती है। अब जैसे अली को ये बात पता चलती है वो अब्दू को जोर का चमाट मारता है। अब अली जब काम पर से घर जा रहा होता है तो वो देखता है मेट्रो पुलिस जहरा और उसके जैसे बच्चों को पकड़ रही होती है। अब अली भागकर पुलिस वाले को गिरा देता है और जहरा को लेकर मेट्रो में चढ़ जाता है। अब स्कूल का सीन दिखाया जाता है जहां पर school के बाहर बहुत सारे बच्चे इकट्ठा थे। school को उसके ऑनर ने बंद करवा दिया था क्योंकि प्रिंसिपल ने पिछले आठ महीनों से उसका किराया नहीं दिया था। इस पर मिस्टर रफ़ी ऑनर को समझाता है कि जल्द ही उन्हें फंडिंग मिलने वाली है, जिसके बाद वो किराया चुका देंगे। वो ऑनर से एक हफ्ते का टाइम मांगता है, लेकिन ऑनर उसकी एक भी नहीं सुनता, उल्टे प्रिंसिपल को उल्टी सीधी बातें बोलने लगता है। इसके बाद प्रिंसिपल बच्चों को ऑर्डर देता है कि गेट तोड़कर school में घुस जाओ। अब प्रिंसिपल का ऑर्डर मिलते ही सारे बच्चे दीवार फांद कर अंदर घुस जाते हैं। अब प्रिंसिपल वीडियो में बताता है sun School ऐसे बच्चों के लिए है जो किसी न किसी तरीके से पीड़ित हैं, जो पढ़ने के लिए कैपेबल नहीं हैं, ताकि उन्हें डोनेशन मिल सके, ताकि school वापस से वैसे ही चल सके।
अब अली यहाँ पर ड्रिल मशीन देखता है जिससे उसे आइडिया आता है कि खुदाई का काम क्यों ना ड्रिल मशीन से किया जाए, लेकिन ड्रिल मशीन की आवाज़ school के बाहर तक ना आए इसके लिए वो वो दिन चूज करता है जिस दिन school का फंक्शन होता है। अब वो बेसमेंट में काफ़ी गहरी सुरंग बना चुका था।
इसी बीच school में नेमत का बाप आता है, जिसने काफ़ी ज़्यादा शराब पी रखी थी और हाथ में चाकू भी ले रखा था। उसे इस बात का दुख हो रहा था कि नेमत school क्यों जा रहा है, वो उसकी बताई हुई जगह पर काम क्यों नहीं कर रहा है।
अब बुढ़ा नेमत से बोलता है, अगर तू मेरे साथ नहीं गया तो मैं तुझे भी मार दूंगा और खुद को भी मार लूंगा। इसी बीच मिस्टर रफ़ी उसका हाथ पकड़ लेते हैं और सारे बच्चे बुढ़े पर अटैक कर देते हैं।
अब नेमत और सरजी किसी तरह बच्चों को हटाते हैं, जिससे बुढ़े की जान बच जाती है। इसके बाद नेमत उसके साथ जाने के लिए तैयार हो जाता है, क्योंकि वो नहीं चाहता कि उसकी वजह से उसका बाप मर जाए। अगले दिन फैक्ट्री में अब्दू अली को बताता है कि म्युनिसिपल पुलिस ने जहरा को अरेस्ट कर लिया है। ये बात सुनते ही अली मिस्टर रफ़ी को लेकर म्युनिसिपल ऑफिस पहुंच जाता है,
जहां मिस्टर रफ़ी जहरा की जिम्मेदारी लेते हैं और उसकी बेल कराते हैं। पुलिस वाला जहरा के लिए उल्टी सीधी बातें बोल रहा था क्योंकि वो अफ़गानी थी और ईरान वाले अफ़गानियों से चिढ़ते थे। ये बात मिस्टर रफ़ी को काफ़ी बुरी लगती है क्योंकि वो अफ़गानी या ईरानी से पहले एक छोटी बच्ची थी। जब जहरा बाहर आती है तो मिस्टर रफ़ी देखते हैं कि उन लोगों ने उसके बाल सेव कर दिए थे, जिसे देखकर उसे काफ़ी ज़्यादा बुरा लगता है। इसीलिए वो ऑफिस में जाते हैं और उस ऑफिसर की नाक तोड़ देते हैं। अब जहरा को दिखाया जाता है जो कि अपने टकले को देख रही होती है। अब अगले दिन का सीन दिखाया जाता है जहां पर चौकीदार को पता चल चुका था कि अली बेसमेंट में सुरंग खोद रहा है। अली उसे खजाने के बारे में बताता है और उसे लालच देता है कि तुम्हें भी हिस्सा मिलेगा, लेकिन चौकीदार उसकी एक भी नहीं सुनता और वो सीधा प्रिंसिपल ऑफिस में पहुंच जाता है। लेकिन उसके जाते ही प्रिंसिपल बाहर आ जाता है, लेकिन मिस्टर रफ़ी अब भी वहीं पर बैठे हुए थे। लेकिन चौकीदार उन्हें कुछ नहीं बताता क्योंकि उसके मन में कहीं ना कहीं खजाने के लिए लालच आ गया था और वो अब पूरा खजाना खुद ही पा जाना चाहता था। लेकिन थोड़ी सी ही खुदाई में उसकी हालत ख़राब हो जाती है, इसीलिए वह हार मानकर अली को बुला लेता है। अब रात भर खुदाई करने के बाद भी वो सब खजाने तक नहीं पहुंच पाते। अब जहरा और उसका परिवार भी ईरान छोड़कर अफगानिस्तान वापस जा चुके थे, जिससे अली को काफ़ी गहरा सदमा लगा था। वो मेट्रो में बिल्कुल सूखा हुआ बैठा था। अगले दिन school में मिस्टर रफ़ी school बेल ठीक कर रहा होता है। अली उसे सही तार लगाने का तरीका बता रहा होता है। तभी म्युनिसिपल ऑफिस पुलिस वालों को लेकर वहां पर पहुंच जाता है। वो लोग मिस्टर रफ़ी को गिरफ्तार करने के लिए आए थे। अब बुढ़ा रफ़ी के साथ बदतमीजी करने लगता है, इसीलिए अली उसे एक जोर की लात मारता है, लेकिन रफ़ी उसे रोक देता है और उससे बोलता है तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। इसके बाद जब वो लोग रफ़ी को ले जाने लगते हैं तो school के सारे बच्चे जूते चप्पल उन पर फेंकने लगते हैं, लेकिन रफ़ी उन्हें रोक देता है। इसके बाद अली को फिर से सुरंग में दिखाया जाता है जहां पर उसे कुछ नहीं मिला था।
अब हाशमी को याद आता है कि उसने खजाना तो दूसरी सुरंग में फेंका था। अब वो अली को उस टनल तक भी जाने के लिए मना लेता है। अब अगले सीन में अली देखता है हाशमी और उसके आदमियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था। अब अली सोचता है अगर उसने खजाना निकाल लिया तो सारा का सारा खजाना उसका हो जाएगा। दूसरी तरफ school को दिखाया जाता है जो कि अब बंद हो रहा था।
अब उसी रात अली टनल में पहुंच जाता है जहां पर बरसात की वजह से टनल में पानी भरता जा रहा था। अब अली फ़ोन की लाइट से देखता है तो उसे एक पैकेट दिखता है। उसे लगता है शायद यही खजाना है जिसमें कि सफ़ेद पाउडर था, इसीलिए वो उसे फाड़ कर फेंक देता है और टनल में बैठकर बहुत ज़ोर ज़ोर से रोने लगता है।
वो रोने धोने और इसी टेंशन की वजह से बाहर निकलने का रास्ता भी भूल जाता है और टनल का पानी लगातार बढ़ रहा था, लेकिन लास्ट मोमेंट पर टनल का रास्ता खुल जाता है और वो school की बेसमेंट में पहुंच जाता है। अब यहाँ पर अली सोचता है अगर वो school के बेसमेंट में सुरंग ना बनाता तो आज वो शायद जिंदा ना होता, इसीलिए वो सोचता है जो होता है अच्छे के लिए होता है।
ऐसा सोचकर वो school में आ जाता है और school की बेल ठीक करता है
और सोचता है अब वो पढ़ लिख कर अच्छा इंसान बनेगा और कुछ अच्छा करेगा। और यहीं पर यह फिल्म ख़त्म हो जाती है। तो इस फिल्म में हमें ये देखने मिलता है कि जो बच्चे चोरी चकारी कर रहे थे वो एक टारगेट की वजह से पूरी तरीके से बदल गए और वो अब कुछ अच्छा करने लगे थे। तो दोस्तों अगर आपको ये स्टोरी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।